खबर है बिर्जापुर से हेलो इंडिया क्रस्ट द्वारा विकास खट पहाड़ी के ग्राथ पंजायत अक्सॉली में मेगा फास शीविर का आयोजन किया गया इस अफसर पर 460 परीजियों का स्वास परिक्षड करते हुए निशूद दमाव का वित्रड किया गया बियेच्चु से प्रशिक्षित कामेस्टोलाजी विशेशग्य डॉक्तर प्रशान कुमार ने त्वचा और राकुन रोग्यों का परिक्षड करते हुए निशूद दवा का वित्रड किया उन्होंने बताया कि हमारे हाँ लेजर टेक्निक से गंजापन, गोरापन, पिल, मस्से, सफेद दाख, टैटू, मुहासे का दाख, चोट के निशान का स्थाई वप्राकृतिक उप्चार किया जाता है जनरल फिजिशियन डॉक्टर संतोष यादो ने शुगर बीपी के मरीजों का स्वास करिक्षड करते हुए उचिक खान पान वो प्रकृतिक जीवन शैली अपनाने की सला दी कारिक्रम के संयोजक राश, शांडेल उर्फ, राजन कुमार, विश्व कर्मा ने लोगों से बिवारियों के बचने के लिए और सोथ रहने के पती जागरूप किया और बताया कि हेलो इंडिया ऐसे ही समाज के उत्थान के लिए सौस शिविर का आयोजन करती रहेगी इस अफसर पर हेलो इंडिया ट्रस्ट के सद्यसिर रवी सोनकर संजेनी शार, ओपी जी, कैलाश, विजे कुमार आप दिने कारिक्रम में आयोगों को सयोकर राण किया मिर्जापूर से नईम वार्सी की रिपोर्ट हेलो इंडिया ट्रस्ट द्वारा एक स्वास सिविर ग्राम अक्सौली पहाड़ी बलाक में लगाया गया है जिसमें ब्याच्चू के प्रसिछिट डाक्टर आँख, दांख और स्कीन का फिरी चेकप और मुट दवाईयां बित्रण करा जा रहा है जिसमें उनका स्वास से संबंदित लोग इलाज कराने के लिए हमारे हां आ रहे हैं कैम्प में और साथ ही जो है हलो इंडिया ट्रस्ट के जरिए ये सिविर बराबर गाहों में लगाया जाएगा आज किते लोगों का यहां पर सिविर इलाज किया है अभी तक तुम सुबह दोबें से कारकरम चल रहा है और 360 लोगों ने सिविर में इलाज कराने के लिए उपरस्थित हो चुके हैं और आगे साम तक यह चारवे तक का प्रग्राम चलेगा लगबग उम्मीद है कि 700-800 लो है था